हेलो एवरीवन, आज हम बनाएंगे fluffypancakes. इसके लिए हमें सिर्फ सिक्स इंग्रेडिएंट्स चाहिए, एक Optional होगा। हम पहले स्ट्रेनर ले लेंगे, उसमें वन कप फ्लावर डालेंगे, मैदा, और one cup white sugar add करेंगे और हाफ टी स्पून हम बेकिंग पाउडर लेंगे, जिससे हमारे pancakes फ्लफ़ी होंगे। इसे स्ट्रेन कर दीजिए। ये हमारे सारे ड्राई इंग्रेडिएंट्स हैं। हम अपने ड्राई इंग्रेडिएंट्स को मिक्स कर लेंगे। इसमें हम हाफ कप मिल्क ऐड करेंगे। आप चाहें तो कंसिस्टेंसी के हिसाब से भी अपना मिल्क ऐड कर सकते हैं। ऑयल या butter one third cup, one egg, इसको हम तोड़ के डायरेक्ट बोल में डाल देंगे। vanilla essence डालेंगे जो कि Optional है। मिक्स करेंगे। हमारा बैटर रेडी हो चुका है। पैन को प्री हीट कर लेंगे, उस पर बटर स्प्रेड करेंगे जस्ट अ लिटिल बिट। एक बिग स्पून हम बैटर डालेंगे अपने पैन पे। ये लो फ्लेम है। जैसे ही बबल आ जाएंगे हमें फ्लिप करना है अपने pancakes को। गोल्डन ब्राउन कलर हमारे pancakes पर आ चुका है। एक साइड ये कुक हो चुका है, दूसरी साइड हम कुक करेंगे। दूसरी साइड भी अब कुक हो चुकी है। ऐसे ही हम और बना लेंगे। ये विदाउट बटर है, मैंने इसके नीचे बटर नहीं यूज़ करा है क्योंकि मैं NONstick Pan यूज़ कर रही हूँ तो ये चिपकेगा नहीं। बबल्स आते ही हम अपना pancake फ्लिप कर देंगे। दोनों pancakes में बबल आ चुके हैं, हम इसे फ्लिप करेंगे। आपको ज़्यादा देर नहीं पकाना, ज़्यादा से ज़्यादा दो से तीन मिनट हम इसे लो फ्लेम पे पकाएंगे। जैसे ही आप फ्लिप करेंगे ये फ्लफ़ी हो जाएंगे। इसे हम और देर कुक करेंगे। तीन से चार मिनट हम इन pancakes को कुक करेंगे। हमारा एक pancake अब रेडी हो चुका है। इसे हम रिमूव कर देंगे पैन से। और अब हम ये दो pancakes को कुक करेंगे।
हमारे दोनों pancakes अब कुक्ड हो चुके हैं। ये काफ़ी फ्लफ़ी एंड सॉफ्ट दिख रहे हैं। हमारे pancakes अब रेडी हैं। आप इन पे अपनी पसंद की टॉपिंग्स डाल सकते हैं। मैंने chocolate ग्रेट करके डाली है और chocolatesyrup ऐड कर दिया है। आप चाहें तो हनी एंड बटर यूज़ कर सकते हैं। फ्लफ़ी एंड softpancakes हमारे रेडी हैं। आप भी ट्राई करें and don't forget to subscribe My Channel and like this video. Okay, bye.